लॉटर नमस्कार दोस्तो आपका बहुत पहुत स्वागत है आपके अपने चैनल स्टोक्स बाजार में इस वडियो आपने बात करेंगे दो बेहतरी से जिसमें आप हर गिरावत में इनवेश्ट करते हैं लॉट टर्म के लिए दोस्तों ये दोनों सेर्स काफ़ी बहतरीन है और काफ़ी solid fundamentals वाली stock है जब भी किरावाट हम मिले जरूर invest केजिए long term के लिए तो सबसे पहला जो stock है वो है info is current market cap इसका जो है 68,000 क्रोड का है और current price की बात करें 5,300 का है जब ये stocks 4,500 पे आया था उस समय भी मैंने बात किया था अगर बात करें return on capital price मातर 4% का है return equity मातर 3% लेकिन दोस्तों ये काफ़ी बहतरीन stock है आप इसमें long term के लिए बिल्कुल invest कर सकत है क्योंकि इसका business काफी diversified है तो कई सारी कमपनियां जहें इसके आप इसमें आराम से invest करते हैं long term के लिए कोई भी दिकत नहीं है अगर debt to equity के बात करें 0.01 debt to equity करें तो बहुत मतला almost debt free कमपनियां है ये तनी बड़ी कमपनी मात 64,000 क्रूर का debt है कमपनी को पर तो कमपनी के उपर debt का भी कोई खास issue नहीं है net profit 1,400 क्रूर का है तो कमपनी का net profit भी काफी जगरदस्त है मतलब हर परामीचस पर एक कमपनी काफी जगरदस्त है तो निश्य दूरुप से आप इसमें invest कर सकते हैं अब बात करें कमपनी के analysis का तो इसमें देखिए प्रोज मा आपको अच्छे price पर ही मिलेंगे कोई दिकत वाद नहीं sales growth पूर है 8.43% का sales growth है तो इसमें भी खुल खास दिकत नहीं आने बाले समय में काफी अच्छा sales growth हो सकता है return on equity मात्र 5.10 है तो ये थोड़ा सा concern है earning include and other income of एतना क्रोर 1583 क्रोर का तो ये भी एक concern है promoters holding decreased over the last 3 years मात्र 3% decrease हुआ है तो ये भी काफी कोई खास issue नहीं है पियर्स कामपरिजन पर देख सकते हैं तो इंडिया मार्ट इंटर में ये भी काफी बहती बहती निया stock है लेकिन info is उस जब में काफी ज़्यादा जबरतस stock है और बात करें sales के growth का तो 2010 में मात्र 237 क्रोर का sales था जोकि लग होते होते 1,400 क्रोर का profit हो चुका है तो देखते हैं profit में काफी बड़ा jump है जो कि आपको share price में भी देखने मिलेगा इसे दिया share price 500 पे गिल का आ चुका था जहां से jump होकर के 5,300 पहुच चुका है अब बात करते हैं balance rate का तो balance rate भी कंपनी का काफी जवरदत है share capital कंपनी पास 139 क्रोर का है reserve जहे कंपनी का लगातार इंकीज होए 2010 मात 345 क्रोर का था महाँ से reserve इंकीज होकर के 5,300 क्रोर का हो चुका है और बो खास कर जाने बहुत बड़ी कंपनी है तो इतना सार डेट से कुछ खास होने बाला नहीं है महीं बात करें cash flow का cash from operating activity तो operating activity से जो cash है वो है अभी देख सकते हैं रगातार positive ही रहा है और 276 क्रोर का operating activity से cash हो चुका है और cash from investing activity से जो cash है वो negative में है और financial activities यह भी negative है और overall जो net cash cash flow है वो positive यह company का तो overall cash flow भी कमपनी positive है मतलब company एकदम positive work कर रहा है अब return on capital implied की बात करें तो return on capital implied माय तो 4% है जो कि लागाता डिक्रीज हुआ है डेविटर्स डेज की बात करें तो माधर टूल डेज है तो company काफी बहतरी है direct company case में earn करती है और invented turn over की बात करें तो inverted turn over उपल company भी काफी बहतरी है तो cash rich company है उसमें कोई खास दिक्कत नहीं है अगर आप investor section पर जाते है promoters holding थोड़ा सा decrease हुआ है 38% हो चुका है तो promoters holding में धेरे धेरे थोड़ा सा decrease देखने मिला है लेकिन overall काफी बहतरीन company है और long term investment के लिए भी काफी बहतरीन है तो पहला company हो गया आप देखिये जो लिस्ट हुआ था तो उस समय था 232 रूपेज और वहां से यह high लगाया 800 का और वहां से फिर से stock में गिरावट होता है और वहां से low लगाया 190 रूपीज का और 2009 में यह low देखने मिला था हो तो 190 रूपीज का low लगाने के बाद यह stock 5000 का जरनी तैय कर चुका है मतलब पिछले 10 सालों में यह अपनी इंवेश्टर को 30 टाइम्स का रिटरन दिया है क्योंकि यह 6000 लगवग पहुच चुका थे यह stock लगवग 30 टाइम्स का रिटरन दिया अपनी इंवेश्टर को जो की रिटरन काफी जबरदस्त है तो इसी तरह के बहतरीन रिजल्ट आप आपको यह आगे भी देंगे मतलब बहतरीन डिटरन आपको आगे भी देंगे तो काफी बहतरीन stock है लॉंग टर्फ ले इंवेश्टमेंट किया जा सकता है अगला जो बहतरीन stock है उसमें है IRCTC इंडियन डेलबे कैट्टिंग एंड टूरिज्म कारपोरेशन इसका करेंट म लॉंग टर्फ ले इंवेश्ट कर सकते हैं अगर बात करेंट करेंट प्राइस का 235 रूपीज का असपास का करेंट प्राइस है डिपने इललब 0.61 परसेंट का रिटर्न ऑन कैपिनल इंप्लाइस 16 परसेंट डिटर्न ऑन एक्विटी 11 परसेंट परमोटर्स ओलिंग 67 परस जो पॉजिटिव बात हैं कमने डेट फ्री हैं और कपनी का जो रिटर्ण ऑन इक्योटी है 27 परसेंट है काप्य बहतरीन है कपनी जो दिवन पे आउट किया है 59 परसेंट का ये भी कापय बहतरीन है और जो पॉन्स है मदब कममिक सांद जो निगेटिव बात है कि बूक वै 125 क्रोर का अधर इंकम है इस कंपनी का और कंपनी जो डेविटर्स डेज है कंपनी का वो 251 डेज का है तो डेविटर्स डेज काफी हाई है तो यह सारे निगेटिव बात हैं कंपनी में जिसमें से जो यह डेविटर्स डेज है यह थोड़ा सा कंसर्न है और कोई भी खास कंसर् देखने नहीं मिला है और book value से high price पे ही आपको अच्छे stocks मिलेंगे तो ये भी कोई concern नहीं है और इसके पीर्स को देखने का कोई ज़ोड़त ही नहीं है क्योंकि ये company बिल्कुल मानोपाली बाला है और जिस सेक्टर में काम करती है उसमें कोई भी दूसरा सेक्स्टॉप का नहीं है सेस्ट की बात करें 1059 क्रोर सेल्स था 2015 में जो बढ़ते चला किया लेकि पैंडमिक आने के कारण पिछले एक सालों से बिजनस पूरी तरसे बंद है तो काफी ज्यादा सेल्स में डिक्रीज देखने मिला है अगर बात करें कंपनी की नेट कीटे में काफी डिउन्स देखने मिला से बिजनस पूरी तरह से नॉर्मल मोगता है यह जाइस्ट पूरी तरह से पर्फॉर्म करता हूँ आपको निज़राएगा अगर पानेे सीटक वाल और 16 क्रूर कहा है रिजर्ब जो है तो सब्सक्राइब 15 में 424 क्रोर का था वहां से बरकर के जो टूटल रिजर्ब हो चुका है कंपनी के पास 1307 क्रोर का बोर्विंग के बात करें बिलकुल जीरो है मतलब कंपनी को पर कोई भी डेट नहीं है अगरे बात करते हैं cash flow का cash from operating activity अप्टेटिंग एक्टिविटी से जो कैसे कंपनी के पास वो लगभग positive रहा है हमेशा और investing एक्टिविटी से cash flow निगेटिव और positive दोन रहा है और financial activity से cash flow देशने लगा अथा निगेटिव रहा है overall cash flow जाए positive है यह काफी बहतरी चीज़े है कंपनी के साथ वहीं डेटर्स देश की बात करें यहां पर गिरावट देखने मिला है डेटर्स देश काफी हाई कुछ का 252 का क्योंकि पैंडवी कारण कंपनी की बिजिनस बंद है inventory turnover कंपनी का जो sales है वह काफी बहतरी है देख सकते हैं कि जितना कंपनी के पास जो stock है उससे इतना times ज्यादा कंपनी का sales हो रहा है तो inventory turnover काफी जबरदस्त है अगर investor की बात करें तो इसमें जो promoter का stake है 67.40 है FIH का stake 8.17 है DIH का stake 10.34 है public stake 14.10 है तो हर stake जो काफी बहतरी है company में क्योंकि प्रमोटर का stake 60% से भी एवब है तो काफी जबरदस्त है तो IRCity से भी काफी जबरदस stock है अगर chart देख लेते हैं तो company का जो price list हुआ था IPO में वह 623 रूपीज पे list हुआ था और यहां से लगातार यह मुमेंटम देखाया और अपना हाई बनाया लगभग 200 रूपीज का और हाई बनाया 2000 रूपीज का और वहां से पैंडवी का इसमें काफी जबरदस्त गिरावर देखने मिला था और यह स्टॉक मात 800 रूपीज पे आपको मिल रहा था और 800 रूपीज से यह फिर से कर देखने मिलेगा जो इस टॉक को तो तो 500 के योपन लेकίν जा सकता है तो यह तो इस्टॉक है जो की काफी बेहतीन है लॉंटम इवेस्टम के लिए तो लॉंटम के ऐसथा सकते हैं जो कि आपको बहतीन विल्ट कर देगा आने वाले 5 years में 10 years में तो long term के लिए काफ़ी बहतीन स्टॉक है और जब भी कोई concern दिखाई दे मतब कोई भी problem दिखाई दे company में तो जरूर आप इससे exit कर ले मतब profit book कर ले तो मिल्कात ये वीडियो helpful लगा होगा तो वीडियो को लाइक और share करना है जब आप अली 12 है सस्क्राइब कर लेना है फिर से मिलते हैं अगली वीडियो में तब तक के लिए